हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग Jcert class 7 का संस्कृत का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं और चैप्टर 11, ओके, चैप्टर 11 का नाम है व्याघ्र पथिक कथा, जिसको हिंदी में हम लोग कह सकते हैं बाघ और पथिक, यानी कि यात्री, बाघ और यात्री की कहानी। तो देखिए दूसरा नंबर, पहला नंबर में तो शब्दार्थ है, हम लोग दूसरा नंबर से देखते हैं। दूसरा नंबर का क्वेश्चन है प्रश्नानाम उत्तरानि एक पदेन लिखत। प्रश्न के उत्तर एक पद में लिखना है, यानी कि एक शब्द में। पहला नंबर देखिए क नंबर, सरोवर तटे क उपविष्ट आसीत, सरोवर के किनारे कौन बैठा था? तो इसका आंसर हो जाएगा व्याघ्र, ओके, बाघ। अब देखते हैं ख नंबर, व्याघ्रस्य हस्ते किम आसीत, व्याघ्र के हाथ में क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा सुवर्ण कंगनम, यानी कि सोने का एक कंगन। अब देखते हैं ग नंबर, पथिका कीदृश आसीत, पथिक कैसा था, यानी कि जो यात्री था वो कैसा था? तो इसका आंसर हो जाएगा लोभाकृष्ट, यानी कि लालची था। अब देखते हैं घ नंबर का क्वेश्चन, पथिक स्नान्तु कुत्र आगच्छत, तो देखिए पथिक स्नान के लिए कहाँ गया? तो इसका आंसर हो जाएगा सरोवरे। अब बढ़ते हैं हम लोग अंग नंबर की ओर, पथिका कुत्र अपतत, पथिक कहाँ गिरा? तो इसका आंसर हो जाएगा महापंग के, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं 3 नंबर की ओर। 3 नंबर का क्वेश्चन देखिए, रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। तो यहाँ पर देखिए रेखांकित पद, यहाँ पर रेखांकित जो पद है उसको हटाकर प्रश्न निर्माण करना है। तो इसका हम लोग चलिए आंसर देखते हैं। क नंबर देखिए, ख-, अ, सरोवर तटे एक व्याघ्र आसीत, तो यहाँ पर सरोवर तटे को चेंज करना है, तो इसका उत्तर हो जाएगा, यानी कि क्वेश्चन बनाना है, ओके, इसका क्वेश्चन कुछ इस तरीके से बनेगा, कुत्र एक व्याघ्र आसीत, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए ख नंबर, सरोवरम परितः वृक्ष आसन, तो यहाँ पर सरोवरम को बदलना है, तो सरोवर, सरोवरम के जगह पर आपको कम लिखना है, ओके, कम पतितः वृक्ष आसन। फिर देखिए ग नंबर, तस्य हस्ते सुवर्ण कंगनम आसीत, तो यहाँ पर तस्य को चेंज करना है, तो देखिए इसका उत्तर तस्य के स्थान पर कस्य भरना पड़ेगा आपको, ओके, कस्य लिखना है। कस्य हस्ते सुवर्ण कं-, कंगनम आसीत, ओके, किसके हाथ में स्वर्ण कंगन था। अब देखते हैं घ नंबर, पाप कारणात् मम भार्या सावका च मृता, तो यहाँ पर, अ, चेंज करना है। देखिए यहाँ पर लाइन खींचा हुआ है, पाप कारणात् को चेंज करना है, तो यहाँ पर हम लोग कस्मात् लिखेंगे, कस्मात् मम भार्या सावका च मृता। अब देखिए अंगा नंबर, अंगा नंबर का क्वेश्चन है अहम पृष्ठेन कुब्जा, तो यहाँ पर पृष्ठेन को बदलना है। तो इसका क्वेश्चन देखिए, यानी कि इसका आंसर देखिए, अहम केन कुब्जः, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन है, कोष्ठकेषु दत्त शब्देषु समुचितम विभक्तिम योजयित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। तो यहाँ पर देखिए रिक्त स्थान को भरना है, यहाँ पर ब्रैकेट में कुछ शब्द दिया हुआ है उससे ओके विभक्ति चेंज करना है इसका। तो देखिए क नंबर विद्यालयम उभयत वृक्ष संति, यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। देखिए विद्यालय का विभक्ति यहाँ पर भरना है तो विद्यालयम हो जाएगा। उसी प्रकार देखिए नीचे अब खाली स्थान उभयत गोपालिका, तो यहाँ पर आपको कृष्णा का विभक्ति यहाँ पर भरना है, तो यहाँ पर कृष्णम हो जाएगा, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए ख नंबर ग्रामम परित गोचारणम भूमि, तो यहाँ पर ग्राम दिया हुआ है, तो यहाँ पर देखिए ग्रामम लिखा हुआ है। अब देखते हैं नीचे यहाँ पर खाली स्थान परित भक्ता, तो यहाँ पर मंदिर है ब्रैकेट में, तो यहाँ पर मंदिरम को भरना है। उसी तरीके से देखिए ग नंबर अहम विद्यालयम प्रति गच्छामि, अब देखिए नीचे स खाली स्थान प्रति गच्छामि, तो यहाँ पर नगर नगर दिया हुआ है तो नगर से नगरम हो जाएगा। ओके, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर स पिता साकम गच्छति, तो यहाँ पर देखिए पितृ का यहाँ पर पिता लिखा हुआ है, तो नीचे देखिए मंगला खाली स्थान साकम भ्रमति, तो यहाँ पर अग्रज लिखा हुआ है तो अग्रजेन हो जाएगा इसका। ओके अग्रजेन, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट अंग नंबर सूर्याय नमः, तो सूर्य से सूर्याय हुआ है, तो उसी तरीके से यहाँ पर खाली स्थान नमः गुरु लिखा हुआ है तो गुरुवे नमः हो जाएगा, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट फाइव नंबर की ओर। फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिए, अधोलिखित पदानाम लिंगम विभक्तिम वचनं च लिखत। तो यहाँ पर देखिए जो पद दिया हुआ है उसका लिंग लिखना है, विभक्ति लिखना है, वचन लिखना है। तो चलिए हम लोग देखते हैं। यथा एक एग्जाम्पल दिया हुआ है यहाँ पर वृद्ध, तो वृद्ध देखिए पुल्लिंग है और प्रथमा विभक्ति है और एक वचन। उसी प्रकार देखिए कंगनम, तो कंगनम नपुंसक लिंग है, द्वितीय विभक्ति है और एक वचन है। अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट प्राणिनाम, तो प्राणिनाम देखिए पुल्लिंग है, ओके पुल्लिंग है और षष्ठी विभक्ति है, बहुवचन है। फिर देखिए पृष्ठेन, पृष्ठेन नपुंसक लिंग है और तृतीय विभक्ति है और फिर एक वचन है। उसी प्रकार देखिए सरोवरे पुल्लिंग है और विभक्ति का बात करें तो सप्तमी विभक्ति है और वचन का बात करें तो एक वचन है। अब देखिए नेक्स्ट व्याघ्रात, व्याघ्रात पुल्लिंग है, ओके, और पंचमी विभक्ति है और फिर एक वचन है, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सिक्स नंबर की ओर। सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिए, रेखांकितानि पदानि संशोध्य लिखत। यहाँ पर जो रेखांकित पद है उसको सुधार कर लिखना है, यहाँ पर गलत लिखा हुआ है। तो देखिए क नंबर, सरोवरस्य परितः उन्नता वृक्ष आसन। तो यहाँ पर सरोवरस्य को बदलना है, ये गलत लिखा हुआ है, तो सरोवरस्य की जगह पर आपको सरोवरम लिखना पड़ेगा। ओके, नीचे पूरा का पूरा सेंटेंस को उतारना है, बस सरोवरस्य की जगह में सरोवर बदल देना है। अब बढ़ते हैं ख नंबर की ओर, अहम व्याघ्रम विभेमी। तो यहाँ पर व्याघ्रम को बदलकर व्याघ्रात लिख देना है। ओके, नीचे यहाँ पर आप उत्तर लिखकर पूरा क्वेश्चन, ये जो जो सेंटेंस है ये सेंटेंस को पूरा लिखना है, बस व्याघ्रम के स्थान पर व्याघ्रात को लिखना है। अब देखिए ग नंबर, अहम पृष्ठात कुब्जा। तो यहाँ पर पृष्ठात के जगह पर पृष्ठेन लिखना है, पृष्ठेन शुद्ध है, पृष्ठात ये गलत है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट घ नंबर की ओर, कथम मारात्मके त्वम विश्वास। तो यहाँ पर देखिए त्वम के स्थान पर त्वयि लिखना है। ओके, त्वम को बदलकर त्वयि लिख देना है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग अंग नंबर की ओर, अहम त्वाम पंगस्य निष्कास्यामि। तो यहाँ पर पंगस्य के स्थान पर आपको पंकात लिखना है, इसे आप नोट कर लीजिए। अब लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सेवन नंबर की ओर, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। सेवन नंबर देखिए, कोष्ठकात समुचितम पदम चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। तो यहाँ पर भी जो कोष्ठ यानी कि ब्रैकेट में दिया हुआ है उसे चुनकर सही शब्द को यानी कि सही उत्तर को लिखना है। तो इसका आंसर देखते हैं हम लोग। देखिए पहले क नंबर खाली स्थान नमः, तो यहाँ पर हरिम या हरये, तो यहाँ पर हरये नमः हो जाएगा। ओके, यहाँ पर आपको हरये को यहाँ पर लिखना है, इसे नोट कर लीजिए। हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट ख नंबर, रमेश खाली स्थान लिखती। यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है लेखन्या या फिर लेखन्या, तो खाली स्थान में आपको लेखन्या, ओके, लेखन्या को भरना है पहला वाला ऑप्शन को। ओके, इसको ध्यान दीजिएगा, लेखन्या को। कृषि क्षेत्राणि संति, तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है ग्रामस्य और फिर ग्रामम, तो इसका आंसर हो जाएगा ग्रामम। ओके, दूसरा ऑप्शन सही है, इसे आपको यहाँ पर खाली स्थान में लिखना है। अब बढ़ते हैं घ नंबर की ओर, खाली स्थान नमः। तो यहाँ पर देखिए पहला ऑप्शन है अम्बाया और दूसरा ऑप्शन है अम्बाये। तो देखिए जैसे कि यहाँ पर ये हम लोग भरे थे उसी तरीके से यहाँ पर भी ये वाला को भरना है। ओके, यानी कि दूसरा वाला ऑप्शन, ये वाला ऑप्शन सही है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग अंगा नंबर देखिए, खाली स्थान परि, खाली स्थान ऊपरी अभिनेता अभिनयम करोति। तो यहाँ पर देखिए मंचस्य होगा या फिर मंचम होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मंचस्य। आपको मंचस्य को ये खाली स्थान में भरना है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट चार नंबर की ओर, खाली स्थान उभयतः पुत्रो अस्त। तो यहाँ पर पीतरम या फिर पितु, तो इसका सही आंसर हो जाएगा पीतरम। ओके, पहला ऑप्शन इसका सही है, आपको यहाँ पर पीतरम लिखना है। इस तरीके से हमारा 11 चैप्टर का क्वेश्चन आंसर कंप्लीट होता है। इसे आप नोट कर लीजिए, अगर कहीं पर दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें। इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा।
अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class 6 7 8 9 subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।